ये मैंने 300 गराम के लगभग मैदा लिया है और उसमें मैंने इतना एक कटोरी घी डाल रही है हैलो जी आप सब कैसे हो आज मैं बना रही हूँ गुजिया और मैं आप सब को अपना रेशिपी सेर कर रही हूँ तो आप सब भी अपने घर में बनाना हलके हलके घी डालते रहो आटा में और उसको आटा को हलके हलके हाथ से मसलते रहो ये देखो ऐसे ऐसे आप देख सकते हैं कि यह आटा जो है मिक्स करते करते हैं इस तरह को गया कि आप इससे लड़ू भी बना सकते हो यह देख सकते हो इसी अच्छे सी बन गया है अब मैं इसको कवर करके एक घंटे के लिए छोड़ देती हूँ अब यह त्यार होगे मैं आधे घंटे बाद फिर मैं इसका गुजिया बनाओंगी अब मैं गुजिया के लिए सुगर सिरफ बना रही हूँ चाशनी बोलते हैं तो मैंने एक कटोरा पाने लिया और उस एक ही कटोरा मैंने उसमे चीनी डाल दिया यही मेजर्मेंट होता है बुजिया बनाने के लिए जो हम इस्तमाल करते हैं जो चाशनी उसका यह देखूँए मैंने मावाब घर में ही बनाया है कि घी में प्राइब कर देने से तोरा का की टेस्ट और ज्यादा आजाता है ऐसे तब कश्चा भी तोरके डाल सकते हो यह मैंने नारियल का जो थोरा सा क्रस्ट नारियल का मैं उसको भी प्राई करके अलका सबून लेती हूं तो भी यह हो गए तो मैंने मिक्सी में से तरदरा सकती से लिए है अब मैं इस नायड़ करते हैं अब आप देख सकते हो यह आदे घंटे सूपर तक से मैंने आटाय को रिष्ट करने के लिए रख दिय जला था, मैं इसको पेरा बना जानाके और फिर मैं छोटा छोटा रोटी बना गांते हैं, आप देख सकत हो कि सारे पेरे मेरे बन गै है अलो मैं आपको यह रोटी बने आख दीखाती और न duplicate न पत्ला एक तरह का आप को जितना बढ़ा गुजिए होता है आप उसी आहाशा रोटी type डैसे मैंने ये बनाया बिसां कि आप देख सकते में मेरे सारे रोटी बनाके रख लेए और इहारम रिधी घरम हो रहा है और उलारत क्षाषरे बनी चुछा आप यह देखो कैसे मैंने बना रहे हैं अब मैं इसको एड़ कर देते हूं इसमें टेल में डाल रहे हूं मैं घी में बना रहे हूं आप कुछ में भी बनाता है अगर आपके पास घी है तो आप घी में बना लो नहीं तो रिफाइन में भी बन जाते हैं उसका भी स्वाद होता है पर कोई भी खाना जो गी में बनता है वो अलगी टेस्ट आता है इसलिए आप ज़्यादा कोशिस करो क गी में बनने अबनने निकाल लेकिए अबनने आप देख सकते हो जासनी और कलचा चुदा के इसी दर में और मिकाल कर रही हूँ सब्सक्राइब अबनने अबने लिए अबनने आपना अगई कि नया?